public TV आपकी आवाज़।
पुलवामा में शहीद हुए आतंकी हमले के बाद देश के लिए शहीद हुए सैनिकों का दुख देश के लोगों में साफ नजर आ रहा है। इसी कड़ी में मुरादाबाद की जनता का दिल भी शहीदों को याद कर रो रहा है। सभी ने नम आंखों से शहर के गणमान्य लोगों ने श्रद्धांजलि दी तो वहीं पाकिस्तान के कायराना हरकत का मुंहतोड़ जवाब देने की मांग भी सरकार से की गई। आइए जानते हैं मुरादाबाद शहर के गणमान्य लोगों का दर्द किस तरह बयां हुआ।
होंगी जैसे कि सारे देश के लोग इस समय बहुत व्यथित हैं, बहुत आक्रोश है लोगों में। आप जगह जगह देख रहे होंगे, हर शहर में हर जगह पर इसके विरोध में प्रदर्शन हो रहे हैं और पाकिस्तान के विरुद्ध लोग अपना आक्रोश व्यक्त कर रहे हैं। और इस समय हमारे लिए धैर्य रखने की भी ज़रूरत है। साथ में एक आगे हम क्या स्ट्रेटजी अपनाएं जिससे कि पाकिस्तान का जो प्रॉक्सी वार चल रहा है इंडिया के साथ, हम लोग बार बार इस तरह के, के इंसिडेंट से हम लोग को सामना करना पड़ रहा है, हमारे जवानों का बलिदान होता है। तो हमें पूरे, सिर्फ सरकार का काम नहीं है, हमारे देश में रहने वाले हर व्यक्ति को इस बारे में सोचना पड़ेगा कि हम इसमें, इसके विरुद्ध किस तरीके से अपना सहयोग करें। के लिए हमें एक तो जीरो टॉलरेंस नीति अपनानी पड़ेगी, तो उसके लिए हम सारे विपक्ष को भी सरकार का साथ देना होगा और ख़ास तौर से इस देशव्यापी, देश के जितने भी लोग हैं, तो ये नहीं कि थोड़े दिन का आक्रोश व्यक्त किया और फिर शांति से बैठ गए अपना। तो अभी हमारी सरकार कुछ नीतियाँ भी ला रही है, जैसे कि अभी आप लोगों ने सुना होगा कि पाकिस्तान को उन्होंने जो मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा था वो समाप्त किया है। साथ ही साथ जो इम्पोर्ट की ड्यूटी 200% बढ़ाई है, जिससे आर्थिक रूप से पाकिस्तान को आघात पहुंचेगा। तो ये तो छोटे-छोटे स्टेप है। बाकी जो कश्मीर से संबंधित जो चीज़ें हैं कि जैसे धारा 370 है उसको ख़त्म करें, या वहाँ पर जितने भी जो पत्थरबाजे आए दिन हमारे जवानों के ऊपर पत्थर फेंकते, फेंकते हैं, तो उनके लिए भी जीरो टॉलरेंस नीति होनी चाहिए, क्योंकि जिससे हिम्मत ही ना बढ़े, क्योंकि जो आज पत्थरबाज है वही आगे बढ़कर वही आतंकी बन रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल करना चाहिए। हमारी जो फिल्म इंडस्ट्री है उसके लिए तो मैं खास तौर से कहना चाहूँगी कि 120 करोड़ लोगों के देश में उन्हें अपने यहाँ कोई कलाकार नहीं जो आप पाकिस्तानी कलाकारों का सहयोग लेते हैं। अपने कलाकारों की जो रोजी रोटी है वो है, उसको छोड़कर आप एक दुश्मन कंट्री जो हमारे आए दिन हमारे ऊपर हमले करता आतंकी, उसके आप कलाकारों को इनवाइट करते हैं, ये बहुत ही गलत बात है। और इसका कुछ लोग जो अपने को बहुत सेकुलर समझते हैं वो इस चीज़ का समर्थन करते हैं। तो मेरा तो मानना यही है कि हमें किसी भी तरीके के संबंध नहीं रखने चाहिए इस तरीके के देश से जो सारी दुनिया में आतंक फैलाने का काम करता है और जिसके यहाँ सारी दुनिया के आतंकी पनाह लेते हैं।